Hello dear students, you are most welcome to your channel CSE master. आज के video lecture में हम Discrete mathematics के रिलेशन टॉपिक के नेक्स्ट लेक्चर को डिस्कस करेंगे, जो कि है complement of relation and inverse relation. Okay, इसके प्रीवियस video lecture में हमने रिलेशन का डोमेन और रेंज क्या होता है उसको डिस्कस किया था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये टॉपिक। तो कंप्लीमेंट ऑफ रिलेशन को हम समझते हैं कि कंप्लीमेंट ऑफ रिलेशन होता क्या है। सबसे पहले आपको हम याद दिलाना चाहेंगे कि कंप्लीमेंट ऑफ सेट क्या होता है। आपको याद होगा कि हमने सेट का कंप्लीमेंट पढ़ा था, कंप्लीमेंट ऑफ सेट। तो <clears throat> जैसे कि सपोज करो ये एक Universal set है और सेट ए Universal set का एक पार्ट है। Okay, this is set A. तो complement of set A, the set of all elements that belongs to universal set but not belongs to set A, उसको कहते हैं कंप्लीमेंट ऑफ सेट ए। ठीक है, इसको हम ए डैश से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, तो सपोज करो कोई सेट है हमारे पास, कोई सेट है और वो जो सेट है उस सेट का हम हमारे पास आ, कुछ एलिमेंट है, उस एलिमेंट को हम देखते हैं। जैसे सपोज करो कोई सेट है ए, ठीक है, सेट ए में वन टू थ्री है, ओके, और कोई Universal set है, set of all natural number less than ten, ठीक है, one two three four five six seven eight nine ten, ठीक है, ये एक Universal set है। तो Universal set अगर हम देखेंगे तो इसमें वन टू टेन तक के नंबर होगा और इसमें एक सेट ए है जिसमें वन टू और थ्री नंबर्स हैं, एलिमेंट्स हैं। ठीक है, तो इसके अलावा जो ये पूरा रीजन है ये कंप्लीमेंट ऑफ सेट ए कहा जाएगा। ठीक है, कंप्लीमेंट ऑफ सेट ए मतलब सेट ए में जो एलिमेंट है उसको छोड़ करके जो भी रिमेनिंग सेट है, जैसे फोर फाइव टू टेन। ठीक है, तो ए डैश हो जाएगा क्या, ए डैश हो जाएगा four five six seven eight nine and ten हो जाएगा। Okay, this is complement of set A. तो ठीक ऐसे ही रिलेशन जो होता है उसके कंप्लीमेंट की हम बात करते हैं। हमें पता है एक रिलेशन, किसी भी रिलेशन जो है ये subset होता है कार्टेशियन प्रोडक्ट का। ठीक है, मतलब ए और बी जो है सेट है, इस सेट का कार्टेशियन प्रोडक्ट का subset होता है हमारा रिलेशन। ओके, तो हमारे पास कोई रिलेशन आर है, सपोज करो कोई आर रिलेशन है, R is relation from set A to B.
Relation from set A to B, okay, set A to B है, ठीक है। तो ये जो आर है ये ए क्रॉस बी का क्या होगा, subset होगा, ठीक है। लेकिन ए क्रॉस बी का केवल subset होगा, ए क्रॉस बी में तो बहुत सारे एलिमेंट होते हैं, ठीक है, मतलब सेट ऑफ ऑर्डर्ड पेयर होगा। तो आर डैश क्या होगा, कंप्लीमेंट ऑफ आर जब हम लोग बात करेंगे तो क्या होगा, तो ये होगा set of all A comma B, okay, where A comma B does not belongs to R and A comma B, sorry, and A comma B belongs to what, belongs to A cross B. This is complement of A, okay, R, okay. तो रिलेशन का कंप्लीमेंट जो है इसको हम रिप्रेजेंट अगर करना चाहें वेन डायग्राम से, तो ये जो बाउंड्री है, ये जो एरिया है, ये ए क्रॉस बी के एलिमेंट को रिप्रेजेंट करता है और ये एक रिलेशन को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो इस रिलेशन को छोड़ करके बाकी जो भी एरिया है ये क्या होगा, ये आर डैश होगा, मतलब कंप्लीमेंट ऑफ आर होगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं ये समझ में आया हो। अगर समझ में नहीं आया तो आप फिर से थोड़ा सा पीछे जा करके वीडियो को देख सकते हो, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा इसको हम डिफाइन करते हैं कि कैसे कंप्लीमेंट ऑफ रिलेशन को हम डिफाइन कर सकते हैं। Complement of relation R denoted by R dash is relation from A to B such that R is set of all A B where A comma B belong to what, A cross B and A comma B not belongs to R, ठीक है। जैसे एक एग्जांपल हम देखते हैं, X है Y है, दो सेट है, दोनों सेट के एलिमेंट लिखे हुए हैं। X का एलिमेंट वन टू थ्री है, Y का एलिमेंट एट नाइन है, और यहाँ पर एक रिलेशन का फॉर्मेशन किया गया है R one eight two eight one nine three nine, ठीक है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि आप, अ, जो आर रिलेशन है इसका कंप्लीमेंट फाइंड आउट कीजिए। तो इसका कंप्लीमेंट क्या होगा हम देख लेते हैं। तो इसका कंप्लीमेंट हमारे पास कुछ इस तरह का होगा। अभी इसको हम सॉल्व करेंगे तो x में है वन टू थ्री और y में है एट नाइन, ठीक है। X में जो एलिमेंट है वह है वन टू थ्री और y में जो एलिमेंट है वो है एट और नाइन, ठीक है, ये दो है। तो सबसे पहले x क्रॉस y हम फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो x क्रॉस y जब फाइंड आउट करेंगे तो यहाँ पर वन टू हमारे पास होगा, वन सॉरी वन एट हमारे पास होगा, ठीक है। उसके बाद वन एट होगा, उसके बाद वन नाइन होगा, उसके बाद टू एट होगा, उसके बाद टू नाइन होगा, ठीक है, ऐसे ही थ्री एट होगा और थ्री नाइन होगा, ठीक, ये ये होगा। तो ये जो है ए क्रॉस बी के subset है, ओके। अब देखो यहाँ पर हमारे पास क्या है, हमारे पास एक रिलेशन है one eight two eight one nine three nine, ठीक है, one eight two eight one nine और थ्री नाइन, ठीक है। तो ये जो ऑर्डर्ड पेयर हैं इनको छोड़ करके बाकी कौन-कौन से ऑर्डर्ड पेयर हैं, दो ऑर्डर्ड पेयर रिमेनिंग है, टू नाइन और थ्री एट, ठीक है। तो आर डैश जो है ये हो जाएगा two nine and three eight, ठीक है, ये हो जाएगा कंप्लीमेंट ऑफ रिलेशन आर, ठीक है। रिलेशन आर में जो भी ऑर्डर्ड पेयर के सेट थे उसको हमने हटा करके जो रिमेनिंग एक एक्स क्रॉस वाई में बचा हुआ है उसको हम राइट डाउन कर देंगे, ओके, ठीक है। तो ये तो हमने देखा कंप्लीमेंट ऑफ अ रिलेशन, बहुत आसान है और बहुत इंटरेस्टिंग भी है। इसके बाद हम इनवर्स ऑफ रिलेशन को समझते हैं कि इनवर्स ऑफ रिलेशन होता क्या है, ठीक है। कंप्लीमेंट ऑफ रिलेशन तो हमने देखा कि जैसे किसी भी सेट का कंप्लीमेंट हम फाइंड आउट करते हैं, ऐसे ही किसी भी रिलेशन का कंप्लीट, जो कंप्लीमेंट है वो फाइंड आउट कर सकते हैं। अब इनवर्स का क्या मतलब है सर? तो इनवर्स का मतलब होता है उल्टा, ठीक है। उल्टा मतलब क्या, जैसे सपोज करो, अ, two is to power minus one है, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है वन बाई टू, यही होता है ना। तो इनवर्स इसको हमने कर दिया, उल्टा कर दिया। रिलेशन के केस में हम उल्टा तो करते हैं, इनवर्स तो करते हैं, लेकिन कुछ दूसरे मैनर में करते हैं। कैसे करते हैं, तो सपोज करो ए कॉमा बी किसी रिलेशन का एक ऑर्डर्ड पेयर है, मतलब ए रिलेटेड टू बी है, ए रिलेटेड टू बी है, तो ये किसी आर रिलेशन का ऑर्डर्ड पेयर है। तो यहाँ पर आर इनवर्स की अगर बात की जाएगी तो आर इनवर्स में यही ordered pair B comma A लिखा जाएगा, बी कॉमा ए हो जाएगा, ठीक है। तो अगर इसको हम मैथमेटिकली एंड लॉजिकली डिफाइन करें तो कैसे करेंगे, inverse of relation is set of all B A where B A belongs to A cross B, ठीक है, जहां पर बी ए ए क्रॉस बी से बिलोंग करता हो उसको हम इनवर्स ऑफ रिलेशन कहते हैं। जैसे देखो यहाँ, inverse of relation is the set of all ordered pair B A where A B belongs to relation, ठीक है। तो ए बी रिलेशन में बिलोंग कर रहा है तो उसी को जब बी ए के फॉर्म में हम लिखेंगे तो इनवर्स ऑफ रिलेशन कहा जाने लगेगा, ठीक है ना। जैसे कि आप यहाँ देखिए, एक रिलेशन है आर जो कि डिफाइन किया गया set of all ordered pair A comma B where A comma B belongs to A cross B, ठीक है। तो आर इनवर्स हो जाएगा set of all ordered pair B comma A where B comma A belongs to A cross B, okay. अब एक एग्जाम्पल हम देखते हैं, इसमें एग्जाम्पल से और बेहतर तरीके से हम समझ पाएंगे। जैसे सपोज करो यहाँ पर एक सेट है एक्स और सेट में एलिमेंट है वन टू थ्री, दूसरा सेट है वाई, सेट वाई में एलिमेंट है एट एंड नाइन। एक रिलेशन पहले से दिया हुआ है with ordered pair one eight two eight one nine three nine, ठीक है। इसको आप ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हो, एक्स है वाई है, एक्स में वन टू थ्री है, ठीक है, वाई में एट है नाइन है, ठीक। तो रिलेशन कैसे बनेगा, वन एट मतलब one is related to eight, two eight two is related to eight, one nine one is related to nine, three nine three is related to nine. तो इस तरह से भी हम रिलेशन को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ओके। तो इस तरह से ये रिलेशन में है। पूछा जा रहा है कि आर जो रिलेशन है इसका इनवर्स क्या होगा, मतलब इनवर्स ऑफ रिलेशन आर, ठीक है। तो आर इनवर्स क्या हो जाएगा, तो जो भी ऑर्डर्ड पेयर में एलिमेंट्स हैं उसके एक्स और वाई के पोजीशन को हमें इंटरचेंज कर, कर देना है। ये वन एट है तो आर इनवर्स में एट वन हो जाएगा, ये टू एट है तो ये आर इनवर्स में एट टू हो जाएगा, ये वन नाइन है तो आर इनवर्स में ये नाइन वन हो जाएगा, ये थ्री नाइन है तो आर इनवर्स में ये नाइन और थ्री थ्री आ जाएगा, ओके। इस तरह से हम लोग इनवर्स ऑफ रिलेशन के साथ डील करेंगे, ओके। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर अगर जो रिलेशन है उसका कार्डिनलिटी पूछा जाए और इनवर्स रिलेशन है उसका कार्डिनलिटी पूछा जाए, तो इनवर्स रिलेशन और अ सिंपल रिलेशन का कार्डिनलिटी हमेशा सेम होता है, ठीक है। Cardinality of a relation and inverse relation will always be same, okay, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको ये समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अगर अपने चैनल पे नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक्स।